Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी को Gazania plant की कैसे केयर करनी है विंटर्स में, ये बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग प्लांट है, इसके बारे में सभी केयर्स टिप्स मैं आपको बताऊंगी। मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। वहाँ मैं प्लांट्स के कई सारे पिक्स डालती रहती हूँ। मेरा इंस्टाग्राम हैंडलर है at the rate Vandana orasia। अब आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। Gazania plant जैसे कि आप वीडियो में देख ही रहे हैं, काफ़ी सुंदर फ्लावरिंग्स होती है इन पर। इसके दो कलर्स मैं नर्सरी से लेके आई थी, एक ऑरेंज एक येलो। काफ़ी सुंदर वैरायटी के फ्लावरिंग प्लांट्स हैं। इन्हें गर्म वेदर काफ़ी पसंद आता है। ये बारहमासी खिले रहने वाले फूल हैं। अगर इनको वेदर की कंडीशंस जो इन्हें पसंद है वैसी बनी रहे तो बारहमासी आपके गार्डन में लगे रहेंगे। इन प्लांट्स की हाइट जो है छः से दस इंच तक लंबी हो सकती है और ये दस इंच तक ही वाइडर चौड़ा चौड़े चौड़ाई में जो है फैल जाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इन्हें गर्म मौसम काफ़ी पसंद आता है। इन्हें गर्म इन्वायरमेंट देने के लिए हमें इन्हें फुल सनलाइट में रखना होता है। तो विंटर्स में आप इन्हें फुल सनलाइट में रखेंगे तो ही इनके जो फ्लावर्स है वो खिले रहेंगे। अगर आप इन्हें शेड में या पार्शियल शेड में रखेंगे तो इनके फ्लावर्स है जो खिल के नहीं आएंगे। अगर इन्हें फुल सनलाइट मिले तो इनके छोटे-छोटे बर्ड्स, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इसमें काफ़ी सारे बर्ड्स निकले हुए हैं। फुल सनलाइट में ये बहुत जल्दी खिलने लगते हैं। अगर आप शेड में रखेंगे तो ये नहीं खिलेंगे, इन पे जो कलियां आएंगी वो वो खिलेंगी ही नहीं। Gazania plant बहुत ही हार्डी प्लांट है। ये बिगनर्स के लिए बहुत ही अच्छा प्लांट है। बस इनके पानी की कंडीशंस और सॉइल आपको किस तरीके का लेना है और फुल सनलाइट में रखना है, अगर आप इनका ये नेचर जो समझ लेंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा प्लांट साबित हो सकता है। Gazania plant का नेटिव एरिया साउथ अफ्रीका है। साउथ अफ्रीका में काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं, इनका नेटिव वही है। इंडिया में हमारे यहाँ इनका जो इन्वायरमेंट कंडीशंस है वो विंटर्स ही सूट करती है, इसलिए अपने यहाँ ये विंटर्स में ही आते हैं। बात करें कि इन्हें किस तरीके की सॉइल में लगाना चाहिए, जब आप इनसे नर्सरी से लेकर आए तो मेन चीज़ है इनकी रूट बॉल जो है बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना करें। इनकी रूट बॉल को आपका बहुत अच्छे से ध्यान रखना होता है, क्योंकि नर्सरी वाले जो है पॉली बैग में प्रोवाइड कराते हैं, तो छोटी सी पॉली बैग में ये लगे होते हैं, तो इनकी रूट बॉल को आपको हमेशा ध्यान रखना होता है कि वो डिस्टर्ब ना हो, अदरवाइज़ आपका प्लांट जो शॉक में चले जाएगा। तो जब भी आप प्लांट नर्सरी से लेकर आए तो हमें इसके लिए सॉइल काफ़ी हल्की बनानी है, उसे ज़्यादा हैवी नहीं बनाना है, उसमें से पानी आसानी से ड्रेन आउट हो जाना चाहिए। इसके लिए काफ़ी जल्दी ड्राई हो जानी चाहिए वो सॉइल, इनको बिल्कुल भी गीलापन बिल्कुल पसंद नहीं आता है। Gazania plant की सॉइल का पीएच लेवल न्यूट्रल होना चाहिए, कि इन नियर सेवन पीएच होना चाहिए इनका। इनको जो है काफ़ी थोड़ी एसिडिक सॉइल या एल्कलाइन सॉइल है, ये काफ़ी पसंद करते हैं, ये टॉलरेट कर लेते हैं। अगर आपकी सॉइल एल्कलाइन है, थोड़ी सी सॉर है उसमें।
जब तक ये ऊपर की दो चार इंच की सॉइल सूख ना जाए, हमें इन्हें पानी नहीं देना चाहिए, इन्हें फुल सनलाइट में रखना चाहिए। जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, मैंने इसकी रूट बॉल को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं किया था। ये इसकी रूट बॉल अभी भी दिखाई दे रही है। जैसे ही मैंने इन्हें प्लांट किया है, मैंने इनकी रूट बॉल को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं किया है, बस उन्हें सॉइल में ऐसे ही लगा दिया है ताकि रूट बॉल जो बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना हो, प्लांट शॉक में ना जाए। अगर आप सॉइल में ज़्यादा पानी देंगी, सॉइल ड्राई नहीं हुई है ऊपर की दो तीन इंच की, फिर भी आप इसे पानी दिए जा रहे हैं तो इसमें जो रूट रॉट हो सकता है या फंगल इन्फेक्शन या डिजीज़ भी इसमें लग सकती है। तो उनसे बचने के लिए आपको इसमें जब भी पानी दें, आप जब भी इसमें पानी दें तो दो तीन का अंतर होना चाहिए, ताकि अभी विंटर्स है तो जल्दी से सॉइल सूखती नहीं है। जब तक कि दो ऊपर से दो इंच की सॉइल इसमें सूख ना जाए तब तक आप इसे पानी ना दें। जब भी आप इसे नर्सरी से लेके आएँ और इसमें फंगल इन्फेक्शन ना हो तो उसके लिए आप इसे जब भी soil mix बनाएं तो उसमें half table spoon fungicide powder ज़रूर ऐड करें ताकि आपका प्लांट बिल्कुल हेल्दी रहे, उस पर कोई भी फंगल अटैक ना हो। अगर थोड़ी सी भी ओवर वाटरिंग हो गई है तो आपका जो प्लांट है थोड़ा बच सके फंगल अटैक होने से। आप इसके ऊपर नीम ऑयल का भी स्प्रे कर सकते हैं ताकि फंगल अटैक ना हो, कुछ पत्तियों में या फूलों में कोई भी कीड़े ना लगे, इसके लिए आप नीम ऑयल का यूज़ कर सकती हैं। और जब भी इसमें फ्लावरिंग सीज़न जो विंटर होता है तब आपको इसको महीने में एक बार लिक्विड fertilizer ज़रूर देना चाहिए, एन पी के ट्वेंटी ट्वेंटी। जब भी फ्लावरिंग हो रही हो तो हमें fertilizer देने से होता है कि ना पौधे को ज़्यादा अच्छे से बर्ड्स निकलती हैं, उनमें ज़्यादा फ्लावरिंग होती है और वो सुंदर लगता है। इस प्लांट में मेन बात है, जब भी इसके जो भी फ्लावर्स है वो मुरझा गए हैं, जो सूखने लगे हैं, तो आप उनको तुरंत काट दें, उनकी उनको प्रूनिंग कर दें ताकि जो है नए बर्ड्स इसमें से निकल सके। सूखे हुए फ्लावर्स ज़बरदस्ती उसमें एनर्जी वेस्ट होती रहती है, पौधे जितनी भी फूड बनाते हैं वो भी वो लेते रहते हैं, तो जब तक हम सूखे हुए फ्लावर्स हटाएंगे नहीं उसमें से नए बर्ड्स नहीं निक, नहीं निकलेंगे। Gazania plant को propagate करने का सबसे इजी मेथड है कि आप इसके सीड्स लगाएं तो उससे भी इसे propagate किया जा सकता है। बट आप एक तरीका और कर सकती हैं कि जब सीज़न ख़त्म हो विंटर्स का, तब आप इसके जितने भी फूल हैं जो सूख रहे हैं उन्हें आप पूरा सूखने दें पौधे में ही, इसके लास्ट के वो फ्लावर्स तोड़े नहीं, पूरा उनको ड्राई आउट होने दें और उन्हें आप एक अच्छे से टाइट कंटेनर में रख लें। और जब भी रेनी सीज़न आए आप उन फ्लावर्स को जो है सॉइल में लगा दें, क्योंकि उसमें बीज होते हैं इसके फ्लावर्स में, तो उससे आप नया प्लांट तैयार कर सकते हैं। और उन सूखे हुए फ्लावर्स को सॉइल में लगाने के लिए आप उसमें एक हिस्सा सैंड सैंड ज़रूर मिलाएं, क्योंकि इसे ज़्यादा हैवी सॉइल बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। फंजीसाइड पाउडर भी मिलाएं उसमें और कंपोस्ट भी आप इसमें डाल सकती हैं। सूखी पत्तियों की खाद भी काफ़ी बेनिफिशियल होती है। जब भी आप नए सीड्स ग्रो करें उन्हें थोड़ा शेड में रखें, रेनी सीज़न में लगाएं तो थोड़ा शेड में रखें, कुछ ही दिनों में वो नए फ्लावर नया प्लांट जो आपका प्रिपेयर हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, Gazania plant की आप ज़रूर अपने घर में लेकर आए। काफ़ी अच्छा फ्लावरिंग प्लांट है। बस इसमें पानी दे कैसे देना है उसे आप समझ लीजिए, और फुल सनलाइट दो ही चीज़ें हैं इसकी मेन। अगर आप ये पूरे तरीके से इसे मिल जाएगी फुल सनलाइट और पानी ठीक टाइम पर इसे मिलता रहेगा तो ये काफ़ी अच्छी ग्रोथ करता रहेगा। इसमें कई बार जो मदर प्लांट में से बेबी प्लांट्स भी निकलने लगते हैं, तो आप अगर 10 से 12 इंच का कोई गमला ले रहे हो तो उसमें सिर्फ एक ही एक ही प्लांट लगाएं। मैंने यहाँ थोड़ा बड़ा था ये पॉट तो इसलिए इसमें दो प्लांट लगाए हैं। आप इन उन बेबी प्लांट्स को डिवाइड करके भी propagate कर सकते हैं, दूसरे नए प्लांट्स इसमें तैयार होते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपके प्लांट में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आज आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।